हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो हमारा जो लास्ट वीडियो था that is part 4, उसमें हम लोगों ने सीरीज और पैरेलल कनेक्शन के बारे में देखा और सर्किट का सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन को कैसे सॉल्व करते हैं ये हमने देखा। ठीक है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो एक बार उस वीडियो को देख के तब इसको देखें तो फिर प्रॉपर आपको समझ में आएगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपका प्लेलिस्ट है, उसमें सारे चार पार्ट मिल जाएंगे इससे पहले का। ठीक है, चलिए, तो आज हम लोगों को क्या करना है, आज हम लोग एनसीईआरटी के क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं और बहुत ही अच्छे intext क्वेश्चन और कुछ सॉल्व एग्जाम्पल जो एनसीईआरटी में दिया और ये जो भी क्वेश्चन 7-8 है ये बहुत अच्छे क्वेश्चन है और इन क्वेश्चन को करने के बाद आपका कॉन्सेप्ट और भी क्लियर होगा, क्योंकि फिजिक्स जब तक आप न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं करेंगे फिजिक्स का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा। और एनसीईआरटी में बहुत अच्छे क्वेश्चन दिए हैं, तो आज हम लोग उसी का डिस्कशन करने वाले हैं। ठीक है, तो लास्ट क्लास में हमने सीरीज पैरेलल क्या होता है, फार्मूला वगैरह सब कुछ आपको बता ही दिया था। तो आज डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग आते हैं पेज नंबर 212 पे। पेज 212 में, ठीक है, पेज 212 में जो क्वेश्चन नंबर आपका सॉल्व एग्जांपल नंबर 12.7 है, 12.7, ठीक है। तो अगर कोई भी क्वेश्चन आपको ट्राई करना हो तो वीडियो पॉज करके एक बार खुद से ट्राई करें, then answer match करें। और सॉल्व एग्जाम्पल मैं इसलिए बताता हूँ कि ताकि थोड़ा आप लोग के लिए आसान हो जाए। आप लोग को लगता होगा कई बार बच्चे सॉल्व एग्जाम्पल सॉल्व नहीं करते हैं, ठीक है, तो हमने सॉल्व एग्जाम्पल भी सॉल्व करना है, क्योंकि सॉल्व एग्जाम्पल बुक ने सॉल्व करा है, तुमने नहीं करा है। ठीक है, तो मैं डिस्कशन सारे सॉल्व एग्जाम्पल और जो intext एक्सरसाइज है सारे क्वेश्चन का डिस्कशन करूंगा। तो क्वेश्चन नंबर 12.7 में देखिए आपके पास क्या कह रहा है, एक इलेक्ट्रिक लैंप है, है ना, आप बुक में देख सकते हैं question, whose resistance is 20 ohm। ठीक है, आप बुक में क्वेश्चन देखिए, मैं क्वेश्चन लिखने से टाइम वेस्ट होगा तो मैं सीधा पढ़ के बता रहा हूँ। Whose resistance is 12 ohm, ठीक है, इलेक्ट्रिक लैंप है जिसका रेसिस्टेंस 20 ओम है, and a conductor of 4 ohm resistance are connected to 6 volt battery. अच्छा, फिगर भी दे रखा है इसमें, तो देखिए बेसिकली एक कंडक्टर है, ठीक है, एक बल्ब है और ये 12 वोल्ट के बैटरी से आर कनेक्टेड टू 6 वोल्ट की बैटरी से ये कनेक्टेड है। ठीक है, तो 6 वोल्ट की बैटरी हम लोग बना लेते हैं। 6 वोल्ट की ये बैटरी है और ये 4 ओम रेसिस्टेंस इसका है और लैंप है, इसका रेसिस्टेंस 20 ओम क्वेश्चन के अंदर हमें दे रखा है। तो हमें क्या करना है, calculate the total resistance of the circuit. Simple, जरा देखो सीरीज कनेक्शन है क्या, सीरीज कनेक्शन है तो आर क्या हो जाएगा, R equal to R net equal to R one plus R two. पहला क्या हो जाएगा, 4 प्लस 20 कितना हो जाएगा, 24 ओम। <coughs> तो क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट तो सही है। क्वेश्चन के बी पार्ट में आइए, क्वेश्चन का ये पार्ट ए हो गया, ये पार्ट बी, ठीक है। पार्ट बी में देखिए the current through the circuit, circuit से करंट पूछा है। तो अगर मैं ओम्स लॉ की बात करूं, ओम्स लॉ तो आपको याद होगा, Ohm's law voltage equal to current into resistance, V equal to I into R. तो यहाँ पे देखिए कितने वोल्ट की बैटरी से कनेक्टेड है, सिक्स वोल्ट की बैटरी से। तो वोल्टेज की जगह क्या रखोगे, सिक्स, करंट की जगह क्या रखोगे, करंट पूछा हमसे, रेसिस्टेंस की जगह क्या पुट करेंगे, आर इक्विवेलेंट दैट इज 24। तो यहाँ से I equal to six by twenty four आ जाएगा क्या, हमारा आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव एम्पियर। अब क्वेश्चन के सी पार्ट पे चलते हैं। क्वेश्चन के सी पार्ट पे आप चलेंगे तो क्वेश्चन के सी पार्ट पे आपसे पूछा है कि दोनों से वोल्टेज कितना हो। अगर आपको याद हो पिछला वीडियो, तो पिछले वीडियो में मैंने क्या बताया था कि सीरीज के अंदर वोल्टेज डिफरेंट होता है, हर एक रेसिस्टर से वोल्टेज डिफरेंट होता है, लेकिन करंट क्या रहता है, सेम। तो ये जो करंट 0.25 एम्पियर है, इसको भी करंट कितना मिल रहा होगा, 0 पॉइंट, अगर इसकी करंट की बात करें तो 0.25 एम्पियर, इसको कितना मिल रहा होगा, 0.25 एम्पियर। मतलब सीरीज कनेक्शन है इसलिए करंट सेम रहेगा, लेकिन दोनों का वोल्टेज अलग अलग है। तो क्वेश्चन सी में आपसे यही पूछा है कि दोनों बल्ब और कंडक्टर दोनों कितना वोल्टेज कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। तो मैं अगर फोर ओम रेसिस्टर के लिए सॉल्व करने जाऊं तो इसके लिए अगर ओम्स लॉ लगाऊंगा तो V equal to I into R, V one है तो I one into R one बोल दूं, अगर इसको मैं आर वन बोलता हूं तो वी वन हमें फाइंड करना है, आई वन की वैल्यू कितना जीरो पॉइंट टू फाइव, रेसिस्टेंस कितना इंटू फोर, ठीक है। और देखो इसी में ट्वेंटी ओम वाले के लिए देख लो, ट्वेंटी ओम वाले के लिए देखोगे तो क्या आ जाएगा, V two equal to I two into R two, V two हमने फाइंड करना है, आई टू करंट सेम रहेगा zero point two five into twenty, ठीक। तो इसको सॉल्व कर लो, चलो इसको देखो क्या करोगे, हंड्रेड होगा और ये वन, वन वोल्ट हो जाएगा, वन वोल्ट और इसको होगा। तो आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले, फिर मैं अगला क्वेश्चन सॉल्व करता हूँ, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिए, चलिए तो आप सारे का नोट्स बनाना और एक बार खुद से करना। चलो अब हम लोग आते हैं पेज नंबर, आप आ जाओ, ठीक है, सेम पेज हमारा है, पेज नंबर 213, 213 पेज में आ जाओ। इंटेक्स्ट क्वेश्चन, दो इंटेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है आपके पास, ठीक है। तो दो इंटेक्स्ट क्वेश्चन है, उसमें फर्स्ट क्वेश्चन देखो आप क्या कह रहा है। जो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो ये कह रहा है draw schematic diagram of a circuit consisting of a battery of three cell of two volt each, ठीक है। तो three cell of two volt each, three cell है और सारे टू वोल्ट के हैं।
Five ohm resistor, eight ohm resistor and twelve ohm resistor and a plug की। मतलब हमारे पास रेसिस्टर है फाइव ओम, एट ओम और ट्वेल्व ओम। एक प्लग भी लगाना है हमें, और सारे कैसे होंगे, प्लग, एंड सारे का कनेक्शन कैसा है, सीरीज। तो देखो ये बहुत सिंपल है, सर्किट डायग्राम हमने ड्रॉ करना है। तो कैसे ड्रॉ करें, पहले तो सबको सीरीज में कनेक्ट करना है। तो हमने क्या करना है, फाइव, एट और ट्वेल्व को सीरीज में ले लो। ये रहा फाइव ओम, ये रहा ट्वेल्व ओम, ये रहा एट ओम। तो फाइव ओम, ट्वेल्व ओम, एट ओम, सबको हमने सीरीज में लिया। अब हमें क्या करना है, थ्री सेल है, इसको भी सीरीज में कनेक्शन करना है। थ्री सेल है और सारे दो दो वोल्ट के हैं। तो थ्री सेल देखो, एक सेल दो वोल्ट का, दूसरा सेल, सिंगल सेल को ऐसे ही बनाते हैं ना हम लोग, तो यहाँ तीन सेल है तो ऐसे ऐसे तीन सेल यहाँ दिखेंगे। तो ये रहा तीसरा सेल, और सारे दो वोल्ट के और एक प्लग की हमें बनाना है। लो हो गया हमारा ये सिक्स वोल्ट है ना, two two two, two two volt का तीन सेल, तो हमारे पास सेल मिलके बैटरी बन गया six. Redraw the circuit of question one, putting in an ammeter to measure the current through the resistor and a voltmeter to measure the potential difference across the twelve ohm resistor. What are the, what would be the reading in the ammeter and the voltmeter? मतलब बारह वोल्ट वाला जो आपका रेसिस्टर है उसका हमें वोल्टेज मेजर करने के लिए, मतलब इसमें जो तीन वो लगा है ना, ये तीन, तो बारह वोल्ट वाले का वोल्टेज मेजर करने के लिए हमें वोल्ट मीटर लगाना है और पूरे रेसिस्टर्स का करंट मेजर करने के लिए एक आर्म मीटर हमें लगाना है। ठीक है, तो देखिए ध्यान से, इसमें आ, मैं फिर से ड्रॉ कर देता हूँ। तो ये रहा फाइव ओम, मैं एट ओम को यहाँ लेता हूँ इस बार, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे, और फिर ये रहा ट्वेल्व ओम। चलो फाइव ओम, एट ओम और ट्वेल्व ओम। हमने क्या करना है, इसके, इसको तो पहले सिक्स वोल्ट की बैटरी रखो इसके अंदर, एक प्लग की भी है और आर्म मीटर लगाना है। ये आर्म मीटर क्या करेगा, पूरे रेसिस्टर का करंट मेजर करने के काम आएगा। उसके बाद आपसे ये बोल रहा है कि इसके अंदर आपको करना होगा, आर्म मीटर कनेक्ट हो गया, और इसके बाद आपको लगाना होगा वोल्ट मीटर। ठीक है, वोल्ट मीटर लगाना है और ट्वेल्व ओम वाले को कनेक्ट करना है। तो ये माइ ये यहाँ ये माइनस कर लो, ये प्लस कर लो, ये वोल्ट मीटर इससे कनेक्ट करना है। तो इसका सिर्फ हमें ट्वेल्व ओम वाले का करना है। तो वोल्ट मीटर कैसे लगाएंगे, देखो ये ध्यान रखिएगा, कभी भी आपसे वोल्ट मीटर लगाने बोले तो ये माइनस और प्लस साइन इस तरीके से वोल्ट मीटर हम लगाएंगे ट्वेल्व ओम वाले के लिए। समझे इस बात को? तो देखो ऐसे ड्रॉ करना है इसमें, समझ गए। अगर आपसे कहता है एट ओम तो हम ये वोल्ट मीटर को एट ओम वाले पे लगाते हैं, और आर्म मीटर तो पूरे सर्किट का करंट मेजर कर रहा है। इसी क्वेश्चन में एक और चीज़ कह रहा है कि आपको इसका वोल्टेज बताना है। ये जो वोल्ट मीटर हमने लगाया तो 12 वोल्ट वाले से कितना था, इसका सिंपल है, पहले आर इक्विवेलेंट निकाल लो। देखो तो सारे सीरीज में है क्या, सीरीज में है तो कितना हो जाएगा, 12 ओम, 8 ओम, 20 ओम, 25 ओम आ जाएगा, ठीक है। ये 6 वोल्ट है, तो अगर मैं V equal to I R की बात करूँ, V equal to I R, तो पूरे सर्किट में करंट कितना है, I equal to V by R, that is voltage कितना हो जाएगा 6, और रेसिस्टेंस कितना आ गया 25। तो यहाँ से आपके पास आ गया करंट की वैल्यू, ठीक है, और यहाँ से आपके पास करंट आ गया। अब करंट आ गया तो सीरीज कनेक्शन है, हम लोग जानते हैं ना सीरीज में सब में क्या होता है, करंट सेम रहता है। तो अब जरा यहाँ पे आ जाओ, ये 12 वोल्ट वाले के पास, ये 12 ओम वाले के पास रेसिस्टेंस कितना है 12 ओम, करंट कितना है जो यहाँ पे है सिक्स बाई ट्वेंटी फाइव, तो six by twenty five ampere current, six by twenty five ampere current है अपने पास। यहाँ से हमने क्या करना है, वोल्टेज फाइंड करना है, इसका वोल्टेज। तो इसका वोल्टेज मैं बोल देता हूँ वी ट्वेल्व ओम वाले के लिए वी ट्वेल्व है ना, ट्वेल्व ओम वाले के लिए मैं बस साइन के लिए सिंबॉलिक ले रहा हूँ कि ट्वेल्व ओम वाले का वोल्टेज कितना हो जाएगा, V equal to I into R, six by twenty five into twelve. अब आप कैलकुलेट कर लेना, इसमें कैलकुलेट करके देख लेना जो भी आपका आंसर आ जाए। तो ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले, फिर मैं अगले क्वेश्चन पे आता हूँ। आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलो ठीक है, अब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। अब आते हैं पेज नंबर, अब हमारा क्वेश्चन कितने नंबर, पेज नंबर 214 पे, 214 पे क्वेश्चन दे रखा है। आप एक बार पढ़ें उस क्वेश्चन को, अगर आपसे लगे कि बनने वाला है तो आप एक बार वीडियो पॉज करके और क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें, ठीक है। और उसके बाद फिर ये सॉल्यूशन या डिस्कशन जो भी मैं कर रहा हूँ क्वेश्चंस का वो आप देखेंगे। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे, है ना। 214 पेज नंबर हमारा 214, क्वेश्चन नंबर कितना है, एग्जाम्पल 12.8। इसमें आपके पास क्या करा है, in the circuit diagram given in figure 12.1। अब 12.10 फिगर कौन सा है भाई, चलो 12.10 फिगर, ठीक है। मतलब ये आपके पास जो ऊपर दे रखा है रेसिस्टर इन पैरेलल टॉपिक के अंदर, उसके अंदर आपसे कह रहा है कि suppose resistor R one, R two and R three है ना। तो पहले मैं सर्किट डायग्राम बना देता हूँ, ठीक है। तीन रेसिस्टर लगा है इस तरीके से, तीन रेसिस्टर लगा है और ठीक है यहाँ पे सेल्स लगे हैं बहुत सारे इस तरह से, और प्लग की वगैरह, मीटर वगैरह सब कुछ है, ठीक है। तो मैं सिंपलेस्ट सर्किट बनाता हूँ। अब देखो इसके अंदर क्या कह रहा है कि आर वन की वैल्यू कितना है 5 ओम, आर टू की वैल्यू है ना, अगर ये आर वन, are to और आर थ्री मान लो तो are to की वैल्यू कितना दे रखा है 10 ओम, R three की वैल्यू कितना दे रखा है, thirty ohm, which been connected to a twelve volt battery, मतलब बैटरी भी कितना है, वोल्टेज इक्वल टू 12 वोल्ट दे रखा है। Calculate the current through each resistor. अब पैरेलल है, याद करो अब पैरेलल कनेक्शन, थोड़ा सा पैरेलल में मैंने क्या बोला था, पैरेलल कनेक्शन में सीरीज का उल्टा होता है, मतलब यहाँ आपके पास वोल्टेज, सारे रेसिस्टर से वोल्टेज सेम रहेंगे, बदलेगा क्या, करंट बदलेगा, करंट बदलेगा तो लो सिंपल है, यहाँ देखो इसके लिए करंट निकालना हो तो जरा बताओ V equal to I R होता है क्या, I equal to V by R लिख सकता हूँ मैं। तो अगर रेसिस्टर वन से कनेक्ट चाहिए तो क्या लिखोगे, B by are, we की वैल्यू कितना है ट्वेल्व बाई फाइव। अगर टू से चाहिए I two equal to V by R, voltage सब में सेम रहना है, ये जो वोल्टेज है तीनों के लिए सेम रहेगा, रीजन पैरेलल कनेक्शन है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा ट्वेल्व बाई टेन, और ये आर थ्री के लिए I three कितना हो जाएगा ट्वेल्व बाई थर्टी। अब इसको आप सॉल्व कर लेना, तो ये रहा तीनों से करंट की वैल्यू, क्वेश्चन का ए पार्ट। बी पार्ट में पूछा है the total current in the circuit, तो बी पार्ट में आप क्या करोगे, ये I one I two I three की वैल्यू जो होगा उसको आप ऐड कर देंगे, I one plus I two plus I three, total current हमें पता चल जाएगा इससे, ठीक है। और टोटल करंट जब पता चल जाएगा हमारे पास तो उसके बाद पूछा है हमारा the total circuit resistance C, circuit का टोटल रेजिस्टेंस। तो ये कैसा कनेक्शन है, पैरेलल कनेक्शन है। पैरेलल में one by R equivalent equal to क्या हो जाएगा, one by R one, R one की वैल्यू कितना दे रखा है five plus one by ten plus one by thirty. देखो कितना सिंपल है, तो इसको कैलकुलेट कर लेना, आंसर आपके पास। अब हम लोग आते हैं एग्जाम्पल नंबर 12.9 पे। 12.9 पे जब आएंगे देखिए इसके अंदर आपके पास, इसका पहले मैं सर्किट बना देता हूँ। इसके अंदर आप देखेंगे तो इस तरह से दो रेसिस्टर यहाँ ऐसे लगा हुआ है, ठीक है। इसमें आप पिछले क्लास में जो हमने न्यूमेरिकल करा था उस वो काम आ जाएगा अपने पास, ठीक है, प्लस माइनस, और नीचे जो है अपने पास ये यहाँ पे तीन रेसिस्टर लगा हुआ है, ठीक है। तो मैं तीन रेसिस्टर बना देता हूँ, आप लोग बुक्स में फिगर देख सकते हैं, है ना, थोड़ा अच्छे से बनाता हूँ फिगर, ठीक। ये ऐसे है कुछ, और यहाँ एक सेल लगा हुआ है, इसका पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर की तरफ है, है ना। तो कुछ ऐसा डायग्राम आपके पास कुछ बुक्स में दे रखा है। और आपसे पूछा है ये R one R two R three से लेके आर फाइव तक है, ये R one R two R three R four और आर फाइव दे रखा है। तो क्वेश्चन के फर्स्ट पार्ट के अंदर आपसे पूछा है calculate the total resistance in the circuit, इस सर्किट का टोटल रेसिस्टेंस आपसे पूछा है। तो जरा देखो इसको अगर सॉल्व करो तो ये दोनों कैसा है, पैरेलल, तो one by R equivalent equal to क्या करोगे, one by R one plus one by R two. मैं मेथड बता दे रहा हूँ, आंसर चूंकि बुक में दे रखा है तो कैलकुलेट करके हम लोग टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो आर वन की वैल्यू कितना दे रखा है, one by ten plus Are to की वैल्यू कितनी है, are to की वैल्यू वन बाई फोर्टी। तो यहाँ से आर इक्विवेलेंट आ गया, मतलब ये दोनों मिलके हमारे पास एक रेसिस्टर बन गया। अब ये तीनों के लिए भी हम लोग क्या निकालेंगे, one by R equivalent equal to one by R one plus one by R two plus one by R three, ठीक है। तो ये हमारे पास one by ten plus one by forty plus हमारा, ठीक है, आ, ये नीचे R three R four R R five है ना, तो आर थ्री आर फोर और आर फाइव कर लो, है ना, और उसके अकॉर्डिंग वैल्यू दे रखा है क्वेश्चन में आपके पास। देखो आर थ्री की वैल्यू कितना है, one, one by thirty plus one by twenty plus one by sixty. आप इसको सॉल्व करेंगे, जरा देखो इन दोनों को मिला के अपने पास एक सिंगल रेसिस्टेंस आ गया क्या, ये जो भी इसकी वैल्यू आ जाए, इन तीनों को मिला के अपने पास एक आ गया क्या। तो इस सर्किट को मैं चाहूँ तो ऐसे ड्रॉ कर सकता हूँ, देखो सिंपलेस्ट सर्किट मैं चाहूँ तो इस तरह से, और नीचे वाला भी तीनों को मिला के एक सिंगल बना सकता हूँ, सिंगल, ठीक है। यहाँ आमीटर लगा है, तो इस तरह से मैं इस सर्किट को देखो सिंप्लीफाई किया। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, ये वाला वैल्यू, और यहाँ पे क्या लिखेंगे, ये वाला वैल्यू। तो ये ध्यान रखना ये वन बाई आर इक्विवेलेंट है, तो वैल्यू लिखते समय इसका उल्टा करके लिखना आप। तो अब देखो अब अपने पास ये आ गया। अब आपसे क्वेश्चन में क्या कहा है, अच्छा अब अब आर इक्विवेलेंट पूछा है तो अभी भी फाइनल आर इक्विवेलेंट अपने पास नहीं आया है। फाइनल कैसे आएगा, अब जरा देखो ध्यान से, ये दोनों कैसा कनेक्टेड है, सीरीज में। तो मान लो इसको मैंने बोला आर इक्विवेलेंट वन और ये आर इक्विवेलेंट टू, तो सीरीज में है, तो टोटल आर नेट निकालने के लिए अब ये कैलकुलेट करके जो आया सो और ये जो आया सो दोनों का आप ऐड करेंगे तो आर इक्विवेलेंट वन की वैल्यू प्लस आर इक्विवेलेंट टू की वैल्यू, मतलब ये दोनों को, इसको पहले मैंने क्या किया सुनो ध्यान से, पैरेलल को सीरीज, पैरेलल को सॉल्व किया, पैरेलल सॉल्व किया, ये एक सिंगल रेसिस्टर की तरह आ गया अपने पास, ये एक सिंगल रेसिस्टर की तरह आ गया। अब ये दोनों को जब मैं देखता हूँ तो ये दोनों कैसा कनेक्शन है, सीरीज, तो इन दोनों को मिला के अपने पास एक कंबाइंड रेसिस्टेंस आया जो कि वैल्यू अपने पास दोनों की वैल्यू को हमें फाइनली ऐड करके आएगा, ठीक है। तो ये तो अपने पास आया हमारे पास आर इक्विवेलेंट की वैल्यू। अब जरा देखो, आ, अब जो अपने पास है पूछा है क्वेश्चन के बी पार्ट में, the total current flowing in the circuit, circuit के अंदर टोटल करंट। तो अब आपके पास आर नेट पता ही है, वोल्टेज शायद दे रखा है क्वेश्चन के अंदर, वोल्टेज कितना दे रखा है, बारह वोल्ट बैटरी दे रखा है, तो वोल्टेज बारह ही है, V equal to I R solve करेंगे, वोल्टेज पता है, आर पता है, करंट आप पता कर सकते हैं, तो सॉल्व करके आपके पास आंसर दिया हुआ, आप एक बार सॉल्व करके देखना, और ये एक अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। तो मैं एनसीईआरटी इसलिए बोलता हूँ ना कि एनसीईआरटी के क्वेश्चंस लर्निंग वाले होते हैं, सारे क्वेश्चन से आप बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट सीखेंगे, और पिछला लेक्चर देखने के बाद जब आप ये लेक्चर देखेंगे तब आपको एकदम से फील आएगा अंदर से कि हाँ चीज़ें कैसे हो रहा है, कैसे रेसिस्टेंस सीरीज पैरेलल में बदल रहा है सब कुछ, है ना, करंट कैसे फ्लो करता है, किसमें करंट अलग अलग होता है, तो सारी चीज़ें जब आप ध्यान से सुनेंगे समझेंगे तब होगा, समझे। तो आप एक बार इसका नेक्स्ट, अब हम लोग आते हैं पेज नंबर 216 पे, ठीक है। पेज नंबर 216 पे जब आप आएंगे तो आपके पास कुछ क्वेश्चंस दिया हुआ है और इंटेक्स्ट क्वेश्चन पेज 216। तो आप एक बार पेज 216 का इंटेक्स्ट क्वेश्चन देखें। इसमें देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे कहा है जज the equivalent resistance when the following are connected in parallel. Parallel में मतलब आपके पास पहला में क्या कह रहा है, दो रेसिस्टेंस दे रखा है, आर वन की वैल्यू वन ओम है, आर टू की वैल्यू कितना है ten to the power six ohm, दोनों को पैरेलल किया गया है तो आप क्या करेंगे, one by R one plus one by R two, ठीक है। तो वैल्यू पुट कर लेना, ठीक है, वन यहाँ वैल्यू पुट कर लेना, आपके पास आंसर आ जाएगा, समझे। चलो ये हो गया। अब आ जाओ इसी का बी पार्ट में, इसी के बी पार्ट में जो आपसे पूछा है तो कैलकुलेशन मैं आप पे छोड़ रहा हूँ, आप कैलकुलेशन करना, ना हो तो कमेंट के अंदर बताना, मैं कैलकुलेशन बता दूंगा। बी पार्ट में आपसे पूछा है कि तीन रेसिस्टर दे दिया आपके पास, आर वन वन ओम दे रखा है, आर टू की value ten to the power three ohm दे रखा है और आर थ्री की value ten to the power six ohm दे रखा है। तो आपको इसका आर इक्विवेलेंट फाइंड करना है, पैरेलल में कनेक्टेड है तो again one by R one plus one by R two plus one by R three करेंगे तो हो गया। तो पहला क्वेश्चन तो बहुत आसान था। क्वेश्चन नंबर टू पे आइए। क्वेश्चन नंबर टू आपसे कह रहा है an electric lamp of hundred ohm resistor and a toaster of resistance fifty ohm and a water filter of resistance five hundred ohm are connected in parallel to a two twenty volt source. मतलब तीन रेसिस्टर है और तीनों कैसा कनेक्टेड है, पैरेलल, ठीक है, पैरेलल कनेक्टेड है तो मैं तीन रेसिस्टर बनाता हूँ पैरेलल इस तरीके से, ठीक है, और यहाँ से और सारे 220 वोल्ट के सोर्स से कनेक्टेड है। तो चलो 220 वोल्ट, ये 220 वोल्ट से सारे कनेक्टेड है, ठीक है। और आर वन एक मान लो जो इलेक्ट्रिक लैंप है उसका रेसिस्टेंस दे रखा है, मतलब आर वन कितना दे रखा है आपके पास हंड्रेड ओम। जो टोस्टर है यानी टोस्टर के रेसिस्टेंस को are to मान ले तो वो फिफ्टी ओम है, आर थ्री मान लूँ मैं इसको आगे वाटर फिल्टर का तो वो 500 ओम है। तो आपसे पूछा है पार्ट में what is the resistance of an electric iron connected in a same source that take as much current as all three three all the three appliances and what are the current through it. तो आपसे पूछा है इसके अंदर कि पहले तो आपको क्या करना होगा, इसके अंदर करंट की वैल्यू निकालना है। तो जरा देखो पैरेलल है तो पैरेलल है तो तीनों को आप वन बाई आर इक्विवेलेंट निकाल सकते हैं क्या, one by R one plus one by R two. मैं प्रोसेस बता रहा हूँ, आप सॉल्व आपको करना है। तो वन बाई आर इक्विवेलेंट यहाँ से, तो यहाँ से अपने पास आर इक्विवेलेंट आ गया क्या, तो पूरे सर्किट का आर इक्विवेलेंट हमें पता चल गया। और क्या पता चला, वोल्टेज पता चला। तो सर्किट से करंट पता चल जाएगा क्या, V equal to I R. आप वोल्टेज की वैल्यू 220 रखोगे, आर इक्विवेलेंट रखोगे तो आपके पास करंट आ जाएगा। अब क्वेश्चन ने आपसे कहा है, उसे ध्यान से सुनिए। What are what is the resistance of an electric iron connected to the same source, ठीक है, मतलब सोर्स का मतलब ये हो गया, इसी सोर्स से मैं इसकी जगह एक इलेक्ट्रिक आयरन को कनेक्ट कर दूं जो कि उतना ही करंट कंज्यूम कर रहा है जितना ये कर रहा है, ठीक है। मतलब पहले वाले केस में जितना करंट की वैल्यू अपने पास आया है, अब मैं इन तीनों को हटाता हूं और एक आयरन, इलेक्ट्रिक आयरन को रिप्लेस करता हूं और वोल्टेज यही है, तो वो कितना रेसिस्टर होगा, तो वो उसकी करंट की जो आयरन हमने कनेक्ट किया है, आयरन, इलेक्ट्रिक आयरन, उसका करंट हमारे पास पता है क्या है, तो पार्ट वन का जो आंसर करंट है। क्वेश्चन ने कहा है कि उतना ही करंट ले रहा है, वोल्टेज पता है, 220 volt, V equal to 20 volt. तो again V equal to I R से हमें वोल्टेज पता है, करंट पता है, रेसिस्टेंस नहीं निकाल लेंगे तो हमारा रेसिस्टेंस कैलकुलेट हो जाएगा। तो ये तो हमारा रहा पार्ट बी, बी का आंसर। उसके बाद क्या है, as much and what is the current through it, तो करंट तो वही हो जाएगा, है ना, करंट की वैल्यू मैंने बताया, करंट इतना ही रहेगा, ठीक। तो रेसिस्टेंस आ गया अपने पास। चलो, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, हमने क्लास पिछले वीडियो में बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। What are the advantage of connecting electrical devices in parallel with the battery instead of connecting them in series. Parallel घर के जो सर्किट को हम पैरेलल में कनेक्ट करने से क्या फ़ायदा, बहुत अच्छे से हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था। आप एक बार वहाँ देखें, मैं शॉर्ट में बता देता हूँ कि पैरेलल कनेक्शन के अंदर सारे डिवाइसेज को सेम वोल्टेज मिलता है, तो सारे अपने अच्छे से वर्क करता है। सीरीज कनेक्शन के अंदर हर एक डिवाइसेज को अलग अलग वोल्टेज मिलेगा, तो ऐसे में क्या होता है कि वर्किंग घट जाता है। तो और डिटेल के लिए आप पिछला वीडियो में जरूर जाएँ, आपको मिलेगा आंसर। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर में कहा how can three resistor be connected. तीन रेसिस्टर दे रखा है, दो, तीन और सिक्स ओम को, है ना, two ohm, three ohm and six ohm का। तो रेसिस्टर दे रखा है और इसको हमने क्या करना है, connected to give a total resistance. मतलब इसको मैं कैसे कनेक्ट करूं, मेरे पास पहला है दो ओम रेसिस्टर, दूसरा जो है वो थ्री ओम रेसिस्टर है और तीसरा जो है वो सिक्स ओम रेसिस्टर है। तो इसको मैं कैसे कनेक्ट करूं कि हमें रेसिस्टेंस फोर ओम मिल जाए और बी में पूछा है कि सिक्स ओम मिल जाए, मतलब ये इक्विवेलेंट आर इक्विवेलेंट हमें फोर ओम मिल जाए, यहाँ भी आर इक्विवेलेंट हमें। तो देखो अब ये रहा, तो ऐसे क्वेश्चन का आंसर हमें कैसे देना होगा, कॉमन सेंस से आंसर, आंसर देना होगा, हमें कनेक्ट करके देखना होगा, डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन बना के देखना होगा। तो फोर ओम के लिए देखो ऐसे होगा, अगर मैं थ्री ओम और सिक्स ओम को यहाँ कनेक्ट कर दूँ, थ्री ओम और सिक्स ओम को, और यहाँ टू ओम को रख दूँ, तो जरा देखो इन, इसका इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस कितने आएगा। देखो तुम्हें आता है इसको इसको पैरेलल में है तो इसका वन बाई आर इक्विवेलेंट निकालोगे तो one by three plus one by six कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, two plus one that is three by six, one by two, तो आर इक्विवेलेंट क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो इन दोनों को मिलके एक रेसिस्टेंस बना, यानी उसका रेसिस्टेंस कितना टू, और उसके बाद कौन कनेक्टेड है टू ओम। तो जरा देखो दो और दो कैसा हो गया सीरीज में, तो इन दोनों को मिला के कितना आ गया फोर ओम। तो मैं थ्री रेसि इन तीनों को अगर इस तरह से कनेक्ट करूंगा तो हमारे पास फोर ओम रेसिस्टेंस आएगा। समझे इस बात को? तो ये कॉमन सेंस, इसका कोई मेथड नहीं होगा। आपके पास एग्जाम में हो सकता है कोई और वैल्यू हो, तो आप तीनों से किस तरह के कॉम्बिनेशन बना सकते हैं आपको हिट एंड ट्रायल करके चेक करना होगा। अब देखो बी पार्ट, बी पार्ट के लिए अगर मैं तीनों को पैरेलल कनेक्ट कर दूं, क्या तीनों को अगर आपस में पैरेलल कनेक्ट करता हूं तो जरा देखो टू थ्री और सिक्स एम है ना, two ohm three ohm six ohm है, तो पैरेलल है तो वन बाई आर इक्विवेलेंट देखो कितना आ जाएगा, one by two plus one by three plus one by six कितना आया सिक्स है ना, और टू से थ्री टू प्लस वन देखो सिक्स बाई सिक्स वन आया, सॉरी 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 कितना आ जाएगा, वन बाई आर इक्विवेलेंट। अच्छा क्वेश्चन में जो है ना, मैंने क्वेश्चन के में पूछा है आपसे, ये बी पार्ट में वन ओम ही पूछा है, है ना, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बी पार्ट में आपसे पूछा है कि वन ओम के लिए, ठीक है, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा ये बी पार्ट में। तो देखो अपने पास वन ओम आ गया, ये सिक्स ओम मैंने एरर आ गया था थोड़ा सा, तो आप ये ध्यान रखेंगे। तो ये रहा हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव पे, last question. What is the highest and the lowest resistance that can be secured by combination of four coil of resistance four ohm, eight ohm, twelve ohm, twenty four ohm. अब हमें पता है हमें मैक्सिमम रेसिस्टेंस चाहिए तो कैसे कनेक्ट करना होगा। देखो मैक्सिमम कब मिलता है, R one plus R two plus R three. तो सीरीज के अंदर हमें मैक्सिमम, तो कभी भी कितना भी resistors हो, अगर आपसे पूछे कि मैक्सिमम रेसिस्टेंस चाहिए तो हमें कैसे कनेक्ट करना होगा, सीरीज के अंदर। मिनिमम चाहिए तो कैसे कनेक्ट करना होगा, पैरेलल में, क्योंकि देखो वो क्या होता है फ्रैक्शन, देखो वो फ्रैक्शन आ गया वन बाई आर इक्विवेलेंट करके, ठीक है, तो इस तरह से आता है। तो I hope कि आपको ये सारे क्वेश्चंस को आप एक बार फिर से दोबारा समझेंगे और एक बार खुद से आंसर करना, और आंसर को ना मन में सोचना नहीं, जैसे ये ये जो वेल मैंने बोला तो आपको क्योंकि एग्जाम के अंदर लिखना है तो कई बार ये होता है कि मन में सोच लेते कि इसका तो ये आंसर होगा, लिख लेते, नहीं, आपको लिख के प्रैक्टिस करना है। लैंग्वेज, जो भी लैंग्वेज आप लिखोगे आंसर का, जैसे इसी क्वेश्चन के लिए आप लैंग्वेज लिखोगे ना कि to get highest resistance we have to connect all resistor in series, तो इसको आप लिख के प्रैक्टिस करें। और अगला वीडियो में हम लोग हीटिंग इफेक्ट देखेंगे जो कि लास्ट टॉपिक है चैप्टर का, उसके बाद एक्सरसाइज, तो उसके बाद हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा, ठीक है। एक दो वीडियो में हमारा ये चैप्टर खत्म होगा, ठीक। तो चलिए आप इसको अच्छे से करें, फिर अगले वीडियो में मिलते हैं।